साथ। इन दोनों की कीमत थोड़ी बढ़ गई, लेकिन फिर भी दोनों में एक हज़ार का ही फ़र्क है। इन्फिनिक्स मिल जाएगा ग्यारह हज़ार में, यू ट्वेंटी बारह हज़ार में। तो मैं आपको बताऊंगा इन दोनों में आपके लिए कौन सा अच्छा रहेगा, तो video को आप एंड तक देखते रहिएगा। इन्फिनिक्स के बॉक्स में सबसे पहले यूज़र मैनुअल, एक स्क्रीन गार्ड, इसके बाद कवर और एक डेटा केबल मिलती है। डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बाकी इसके साथ टाइप सी केबल नहीं दी गई। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर के अंदर चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। तो ये सिंपल सा दस वाट का चार्जर है, फास्ट चार्जर आपको नहीं दिया गया, बाकी क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है ग्यारह हज़ार में InfinixS5pro के साथ। चलिए देखते हैं एक हज़ार अगर आप ज़्यादा खर्च करते हैं तो वीवो के साथ क्या क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, कुछ यूज़र मैनुअल रखे हुए हैं, इसके बाद ये कवर है, इसकी डिस्प्ले पे स्क्रीन गार्ड आपको पहले से ही लगा हुआ मिलता है, इन्फिनिक्स के साथ अलग से दिया गया है। इसके बाद मिलती है डेटा केबल, इसके अंदर भी वही कमी है, टाइप सी केबल नहीं दी गई, बाकी डेटा केबल की क्वालिटी थोड़ी सी और ज़्यादा बेटर है। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर के अंदर चार्जर। अब दोस्तों इसके अंदर फ़र्क ये है, आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो देखा जाए तो दो चीज़ों का फ़र्क है, एक तो डेटा केबल की क्वालिटी थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी है वीवो में, दूसरा फास्ट चार्जर है, लेकिन इसकी कीमत भी एक हज़ार ज़्यादा है। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में फिर भी दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं। वीवो के साथ ज़्यादा अच्छा सामान है लेकिन इसकी कीमत ज़्यादा है। चलिए बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों में डिज़ाइन आपको बहुत अच्छा मिलता है, दोनों में आपको प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन दिया गया है, तो आप बिना कवर के यूज़ मत करिएगा वरना आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। बाकी लुक वाइज डिज़ाइन दोनों के ही बहुत अच्छे हैं। आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बात करें कैमरे के बारे में तो इन्फिनिक्स में पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला 48 मेगापिक्सल का है, दूसरा 2 मेगापिक्सल का, तीसरा दिया गया है लो लाइट सेंसर। इसका फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल का, जो कि एक पॉपअप कैमरा है, जो इस मोबाइल की सबसे बड़ी खूबी है। वहीं दूसरी तरफ वीवो में पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 16, दूसरा 8 और तीसरा 2 मेगापिक्सल का। इसका फ्रंट कैमरा भी 16 मेगापिक्सल का है। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको दोनों मोबाइल्स के अंदर काफ़ी अच्छी ही मिलती है। कैमरे में दोनों बढ़िया हैं, फिर भी आपको थोड़ा सा और बेटर वीवो का यू ट्वेंटी मिलता है। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इन्फिनिक्स के S5pro में भी, वीवो के यू ट्वेंटी में भी, दोनों मोबाइल्स में आपको साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले दी गई है। साइज़ दोनों का बहुत ज़्यादा अच्छा है और दोनों में आपको I P S full H D plus display मिलती है। डिस्प्ले की क्वालिटी में कितना फ़र्क है, कौन सा मोबाइल ज़्यादा अच्छा है, मैं आपको दिखा देता हूँ करीब से। लेकिन उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। इन्फिनिक्स में आप ऐसा ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसमें आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। वीवो में आपको होम स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। आप ऐसे राइट साइड पे स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं। इस मोबाइल के अंदर आपको इन्फिनिक्स में पॉपअप कैमरा दिया गया है, उसी के साथ फेस अनलॉक का ऑप्शन भी मिल जाता है। वैसे तो फेस अनलॉक का ऑप्शन दोनों ही मोबाइल में है, लेकिन इन्फिनिक्स में पॉपअप कैमरे के साथ दिया गया है तो ये थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा लगता है इस बजट के अंदर।
दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। दोस्तों सबसे बड़ा फ़र्क आपको यही मिलता है, वीवो में कॉमन नॉच वाली डिस्प्ले दी गई है जो आपको अक्सर सभी मोबाइल्स में मिलती है, लेकिन पॉपअप कैमरे होने की वजह से इन्फिनिक्स में आपको फुल व्यू डिस्प्ले दी गई है। तो डिस्प्ले के डिज़ाइन में तो इन्फिनिक्स ही ज़्यादा बढ़िया है वीवो से, लेकिन अगर आप फिर भी कलर्स देखेंगे डिस्प्ले के तो वो आपको ज़्यादा अच्छे मिलते हैं वीवो की डिस्प्ले में। आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड पर दोनों में मिलती है सिम की ट्रे। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है दोनों मोबाइल्स में। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और उसी के ठीक नीचे पावर के बटन्स हैं। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो इन्फिनिक्स में आपको पॉपअप कैमरा मिल जाता है राइट साइड पर। इसके अलावा दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स में आपको मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। चौंसठ जी बी में से आपको वीवो में दी गई है बावन जी बी के आसपास और इन्फिनिक्स के अंदर मिलती है चौवन जी बी के आसपास। तो दो ढाई जी बी आपको और ज़्यादा मिल जाती है इन्फिनिक्स के अंदर और इसकी कीमत भी हज़ार रुपये और कम है वीवो से। तो इस चीज़ में आपको इन्फिनिक्स का मोबाइल ही ज़्यादा अच्छा मिलता है। इसके अलावा एंड्रॉयड का नाइन पाई वर्जन दिया गया है वीवो के यू ट्वेंटी में और एंड्रॉयड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन आपको मिल जाता है Android ten Infinix S five pro के अंदर। इस चीज़ में भी आपको इन्फिनिक्स ज़्यादा अच्छा मिलता है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो S5 Pro में आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार एम एच की, वीवो में मिलती है आपको पाँच हज़ार एम एच की। दोनों में आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है, फिर भी आपको और ज़्यादा बेटर मिलता है बैटरी के अंदर वीवो का यू ट्वेंटी. बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो इन्फिनिक्स में मिलता है मीडियाटेक का P thirty five processor. Normal अगर आप एक यूज़र हैं, आपका इतना ज़्यादा हैवी यूज़ नहीं है तो आपको इन्फिनिक्स में दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ है, आपको गेमिंग वगैरह पसंद है, तो वीवो में दिया गया है स्नैपड्रैगन 675 प्रोसेसर। प्रोसेसर के अंदर आपको वीवो ज़्यादा अच्छा मिलता है। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इन दोनों में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो मैटर ये करता है कि जो आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो अगर आपको ये चार खूबियाँ चाहिए तो आप वीवो खरीदिएगा। अच्छा कैमरा, उसी के साथ अच्छी डिस्प्ले की क्वालिटी, तीसरा अच्छी बैटरी और चौथा अच्छा प्रोसेसर। ये चार खूबियाँ वीवो की अच्छी हैं और इन्फिनिक्स में आपको चार खूबियाँ अच्छी मिलती हैं। एक तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले का डिज़ाइन बहुत अच्छा मिल जाता है, दूसरा इसमें आपको पॉपअप कैमरा दिया गया है, तीसरा इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज जो मिलती है वो वीवो के बराबर है और उसकी कीमत भी एक हज़ार कम है। इसी के साथ इन्फिनिक्स में आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है। तो दोस्तों देखा जाए तो वैसे दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं, ज़्यादा बेटर आपको वीवो का यू ट्वेंटी ही मिलता है क्योंकि इसकी कीमत ज़्यादा है, लेकिन अगर आपको पॉपअप कैमरा चाहिए तो आप Infinix S5pro भी ले सकते हैं। मुझे इन दोनों मोबाइल्स में पर्सनली वीवो U20 ज़्यादा अच्छा लगा। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। video पसंद आई तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिएगा। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।